सहां जहांपुर भारती राज उत्तर प्रदेश का एक प्रमुक एतिहासिक जिला है जिसे सहीदगड या सहीदों की नगरी के नाम से भी जाना जाता है यह वही जगा है जहां भारत छोडो आंदोलन और ककोरी कांड के सूरवीरों का लहू आज भी यहां की धर्ती में समाहित है सांजहांपुर को 2018 में उत्तर प्रदेश का सत्रेवा नगर देगम का दर्जा मिला था सांजहांपुर रामप्रसाद बिस्मिल और सहीद अस्फाक उल्ला खां जैसे बहादूर सतंतता सेनानियों की जन मिस्तली भी रहा है इसके अलावत दुन्या की तीतरी सबसे उची हनुमान भगवान जी की प्रतिमा सांजहांपुर में ही इस्तित है सांजहांपुर की स्थापना दिलेर खान और सेर बहादुर खान द्वार इन दो वहियों के द्वारा की गई थी जो कि मोगल समराठ जहांगीर की सेना में सैनिक थे यह जल अपने कैई सारे पड़ोसी जिलों से भी गिरा हुआ है सा जहाँपुर के उत्तर में पीली भीज जिला, पूर में लखिमपुर खीरी और हर्दोई जिला, दक्षिड में फरुकाबाद जिला और पश्चिम में बनायू और बरेली जिला इस्तित है यह जिला उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव से 155 किलोमीटर तथा देश की राजधानी नई दिल्ली से 348 किलोमीटर की दूरी परिश्चित है सा जहाँपुर सहर अपने कालीन और गहने उद्योग के लिए भी पूरे उत्तर प्रदेश में जाना जाता है लगबक 438 किलोमीटर के छेत्र में फैले हुए सहाँपुर जिले की जनसंक्या की बात करें तो 2011 की जनगड़ना के अनुसार 30 लाग से उपर थी इस जिले को पांच तैसीलों में बाटा गया है जो की इस प्रकार हैं पुवाया, सहाँजापुर सदर, तिलहर, कलान और जलालाबाद इस जिले की अर्थ व्यवस्ता मुख्यो रूप से क्रसी पर आदारित है गैहू, धान और गन्ना यहां की मुख्य प्रसले हैं सहर के उद्योगों में कालीन उद्योग, सराव की फैक्टरी, चीनी की मिलें, यह यहां के सबसे फुराने उद्योग हैं, इसके इलाबा यहां पर एक कपडे की ओर्डिनेंस फैक्टरी भी हैं, जो की सेना के लिए कपडे और पेरा सूट बनाती है सहाजापूर रेल्वे स्टेशन, यहां के मुख्य रेल्वे स्टेशनों में से एक है, यहां पर प्लेटफॉर्मों की संक्या छे हैं, और यह रेल्वे स्टेशन लखनों मुरादाबाद लाइन और सहाजापूर पीली भीच लाइन परिस्तिद हैं यह जिला अपने खूबसूरत परेड़निस्तलों के लिए भी पूरे उत्तर प्रदेश में जाना जाता है तो आईए जानते हैं वो कौन से खूबसूरत परेड़निस्तल हैं जिनके विना साजहापुर का ब्रहमण अधूरा है नमबर एक सहीद पार्क सहीद पार्क सहाजापुर का एक प्रसिद पार्क है यहाँ पार्क हमारे देश के लिए सहीद हुए लोगों को समर्पित है यहाँ पर उनकी प्रतिमाय देखने के लिए मिलती है नमबर दो, हनुमत धाम, हनुमत धाम सहाजापुर का एक प्रसिद्ध इस्तल है, यह मंदर हनुमान जी को समर्पित है, इस मंदर में हनुमान जी की 104 फीट उची प्रत्मा देखने के लिए मिलती है नमबर तीन, सहीद संग्राले, सहीद संग्राले सहाजापुर का एक प्रमुक प्रेटर निस्तल है, यह संग्राले सहाजापुर में जी एफ कॉलिज के पास में श्तित है नमबर चार, काली माता मंदर काली माता मंदर सहाजापुर का एक प्रसिद्ध मंदर है दोस्तों सहाजापुर में ऐसे और भी परेटर निस्तल है जो की देख रहे होगे हैं